हे दोस्तों नमस्कार, मैं आपका दोस्त इंजीनियर कुमार मनीष स्वागत करता हूं आपके यूट्यूब चैनल Job India में। दोस्तों Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो। UP NHM Bharti 2021 2700 plus and 1400 plus के लिए बिल्कुल ऑफिशियली बहुत ही बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। जी हां, आज 31 मार्च है। क्या आपका आज रिजल्ट आएगा इसकी जानकारी देंगे। जो रिजल्ट है आपका कब तक डिक्लेयर होगा, आज है 31 मार्च, कितने बजे आपका रिजल्ट डिक्लेयर होगा इसकी जानकारी देंगे। साथ ही 1400 प्लस का जो आंसर के है इसका ऑफिशियली अपडेट क्या है, साथ ही आंसर की कब जारी किया जाएगा, आज कब तक जारी हो सकता है, पूरी जानकारी देंगे। साथ ही 1800 सीएचओ भर्ती के बारे में जो है बहुत ही बड़ी ऑफिशियली अपडेट निकल के आ रही है। जी हाँ, जीएनएम को भी मौका मिलेगा। दोबारा जो है लिंक कब से एक्टिवेट होगा 1800 सीएचओ के लिए। तो दोस्तों तीन बहुत ही बड़ी ऑफिशियली अपडेट इस वीडियो में मिलने वाली है, तो हमारे साथ बने रहिए, पूरा वीडियो देखिए, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो। चलिए आपको लेके चलते हैं ऑफिशियली वेबसाइट पर। दोस्तों सैम्स के ऑफिशियली वेबसाइट पर जो है मैं आपको लेके चलता हूँ। मैं आपको बता दूँ, मैंने जो है सैम्स से यहाँ पे कांटेक्ट किया था, सैम्स से जो है मैंने कांटेक्ट किया था, उन्होंने बोला था कि 31 मार्च तक जो है आपका यहाँ पे 2700 प्लस का रिजल्ट यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया जाएगा और 31 मार्च तक जो है 1400 प्लस जिसका एग्ज़ाम 14 फरवरी को हुआ है इसका ऑफिशियली आंसर के जारी किया जाएगा। आपको फिर से बता दें, बहुत सारे लोग comment कर रहे हैं यूट्यूब पर, और यूट्यूब पर बहुत सारे वीडियो बनाए जा रहे हैं कि 2700 प्लस और 1400 प्लस की जो भर्ती है, जो वैकेंसी है, वह जो कि कैंसिल कर दी जाती है। तो अभी जो है कैंसिल नहीं की गई है और ना भविष्य में कैंसिल करने की संभावना है। तो ऐसे अफवाहों से आप लोग दूर रहिए। जी हाँ, ऐसे कोई भी न्यूज़ जो है अभी यहाँ पे निकल के नहीं आ रही है कि जो 2700 प्लस वैकेंसी है और जो 1400 प्लस वैकेंसी है उसे कैंसिल कर दिया गया है। अभी कैंसिल नहीं किया गया है। रिजल्ट जो है आपका 2700 प्लस का डिक्लेयर किया जाएगा। 1400 प्लस के बारे में कुछ यहाँ पे चेंजिंग हो सकती है। 1400 प्लस जो है विवादों से घिर चुकी है, अभी इसकी जांच हो रही है। मैं आपको फिर से बता रहा हूँ और बिल्कुल ऑफिशियली अपडेट होती है मेरे द्वारा, बिल्कुल सूत्रों के मुताबिक और प्रूफ के साथ जो है मैं कोई भी वीडियो होती है वीडियो बनाता हूँ, तो आप मेरे साथ विश्वास करिए। आपको बता दें 2700 प्लस, ठीक है, 2700 प्लस आज जो है 31 मार्च रिजल्ट आने वाला था, बट जो है मैंने अभी जो है बात किया है दोबारा सैम से, उन्होंने बोला है कि 5 से 7 अप्रैल तक अभी आप लोग वेट करिए। 5 से 7 अप्रैल तक जो है आप लोग वेट करिए, आपका रिजल्ट जो है 100% डिक्लेयर किया जाएगा। होली की वजह से, होली की छुट्टी थी, होली की वजह से जो है स्टाफ नहीं थे, इसलिए जो है कुछ यहाँ पे काम धीमा हो गया है, कुछ आपका यहाँ पे डिले होगा। क्यों डिले होगा? क्योंकि UP NHM में और जो सैम्स है इसमें जो है हॉलीडे था, होली का जो है हॉलीडे था, इसलिए आपका जो रिजल्ट है और जो आंसर के है इसके बारे में कुछ डिले हो सकता है। लगभग वन वीक जो है यहाँ पे डिले होगा। तो सात अप्रैल तक जो है अब आपका यहाँ पे रिजल्ट आने वाला है होली की वजह से। जी हाँ दोस्तों, हॉलीडे था इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि सत्ताईस सौ प्लस सत्ताईस सौ प्लस का जो रिजल्ट है, सत्ताईस सौ प्लस का जो रिजल्ट है, अब आप लोगों का पाँच से सात अप्रैल तक इंतज़ार करिए, आपका हंड्रेड परसेंट रिजल्ट डिक्लेयर किया जा सकता है। जी हाँ, और चौदह सौ प्लस जिसका एग्ज़ाम यहाँ पे जो है चौदह फरवरी को हुआ था, इसका आंसर के लगभग जारी कर दिया जाएगा पाँच या सात अप्रैल तक, बिल्कुल ऑफिशियली। और आपको बता दें चौदह सौ प्लस जो है विवादों में घिरी है, इसकी जांच हो रही है। तो बिल्कुल दोस्तों जांच हो रही है, जब तक जांच नहीं कंप्लीट हो जाती है तब तक कुछ कह नहीं सकते हैं कि क्या होगा भर्ती पर। बट अभी अगर देखिए थोड़ा सा समय है, लगभग वन वीक, आपका हंड्रेड परसेंट रिजल्ट डिक्लेयर किया जाएगा। तो चलिए हम आपको सबसे पहले अपडेट दिखा देते हैं कि कोई अपडेट है या नहीं है। तो जो मैं आपको एक्सपेक्टेड बता रहा हूँ, अभी आप लोग थोड़ा वेट करिए पाँच से सात अप्रैल तक। अभी यहाँ पे देखिए इस तरह से जो है आपको अपडेट मिल जाएगी, यहाँ पे जो है रिजल्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, साथ ही नीचे आपको जो है चौदह सौ प्लस आंसर की मिल जाएगी। तो नीचे आप लोग देखिए, जैसे कि आपको नीचे मिल जाएगी सत्ताईस सौ प्लस के बारे में, और यहाँ पे जो है आपको इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी क्वेश्चन एंड आंसर के ऑब्जेक्शन के लिए मिल रही है। ऊपर जो है आपका यहाँ पे जनवरी चौबीस दो हज़ार इक्कीस रखी गई है। आ, तो जो है आपका चौदह फरवरी को एग्ज़ाम हुआ है, तो चौदह फरवरी का जो है यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा आंसर के बारे में। तो आप लोग आंसर के आप लोग अपना चेक कर लेना, और सत्ताईस सौ प्लस का जो है इस तरह से आप लोग अपना रिजल्ट भी चेक कर सकते हैं। अभी कोई भी अपडेट जारी नहीं की गई है। जी हाँ बिल्कुल, अभी कोई भी अपडेट नहीं है। आप लोग इन्हें मेल भी कर सकते हैं। तो जब मेल करोगे तो वन वीक का जो है आपको मैसेज आएगा, और आप लोग हेल्पलाइन नंबर दिया गया है इन पर zero one one four zero eight one nine double nine है ना, डबल जीरो। आप लोग इनसे संपर्क करोगे तो ये आपको जो है बोलेंगे कि पाँच से सात अप्रैल तक अभी आप लोग वेट करिए, सत्ताईस सौ प्लस का रिजल्ट आ जाएगा। अभी आप पाँच से सात अप्रैल तक वेट करिए। ये है ऑफिशियली अपडेट निकल के आ रही है। और चलिए हम आपको बता दें अट्ठारह सौ सी एच ओ के बारे में। तो अट्ठारह सौ सी एच ओ में दोस्तों तेरह मार्च को जो है, तेरह मार्च को ज्ञापन सौंपा गया था, जो कि मैंने आपको दिखाया था, पहले ही वीडियो बना रखा था। उस पर जो है मैंने दिखाया था कि बिल्कुल ऑफिशियली दोस्तों ज्ञापन सौंपा गया है, थोड़ा सा समय लगेगा। अभी उन्नीस मार्च इसकी लास्ट डेट है, या तो इसकी जो भर्ती है कैंसिल की जाएगी, बिल्कुल ऑफिशियली भर्ती कैंसिल की जाएगी और नए सिरे से एक नोटिस जारी की जाएगी। यह नोटिस कब तक जारी की जाएगी? तो यह नोटिस जो है दस अप्रैल तक जारी की जाएगी।
10 अप्रैल तक जो है एक नोटिस जारी की जाएगी, जिसमें जीएनएम को भी शामिल किया जाएगा। जीएनएम को शामिल किया जाएगा, उसके लिए तीन दिन तीन दिन का समय दिया जाएगा, जीएनएम को मौका मिलेगा और तीन या पाँच दिन का आपको समय मिलेगा। एक्सपेक्टेड मैं आपको बता रहा हूँ कि तीन दिन का आपका समय मिलेगा। जो जीएनएम कैंडिडेट हैं वे दोबारा फॉर्म को भर सकते हैं, क्योंकि उन्हें जो है यहाँ पे भर्ती में सम्मिलित किया जाएगा। 10 अप्रैल तक जो है आपको 100% एक नोटिस जारी किया जाएगा और जीएनएम को भी सौंपा, जीएनएम को भी यहाँ पे जो है इसमें शामिल किया जाएगा। ये बिल्कुल ऑफिशियली बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। तो आपको फिर से एक बात जो है रिवाइज करा दे, 2700 प्लस का जो रिजल्ट है यहाँ पे, जो रिजल्ट जिसका एग्जाम 24 जनवरी को हुआ था, पाँच से सात अप्रैल के बीच में आने वाला है। सेम जो है 1400 प्लस जिसका आंसर के जो है पाँच से सात अप्रैल के बीच में ही आने वाला है। और नंबर थर्ड जो 1800 सीएचओ की वैकेंसी है, जिसका लास्ट डेट यहाँ पे 19 मार्च रखी गई थी, एक हफ्ते का यहाँ पे समय दिया गया था। बहुत सारे कैंडिडेट फॉर्म को फिल नहीं कर पा रहे हैं, जो बीएससी नर्सिंग कर रखे थे और जो पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग है, उन्होंने जो है फॉर्म को ही फिल नहीं किया। लगभग 18 को और 19 को बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी सर्वर में, फॉर्म जो है एक्सेप्ट नहीं हो रहे थे, फॉर्म जो है सक्सेसफुल नहीं हो रहे थे। ये बहुत ही बड़ी ऑफिशियली अपडेट निकल के आ रही है कि अभी आपको दोबारा मौका मिलेगा। ये बिल्कुल बहुत ही बड़ी खुशखबरी है आप सभी लोगों के लिए, जीएनएम के लिए। तो दोस्तों और भी कोई क्वेश्चन है इससे रिलेटेड तो नीचे आप लोग comment करिए। कट ऑफ की वीडियो मून स्टडी पर आने वाली है। कट ऑफ की जो वीडियो है दोस्तों, बिल्कुल बहुत ही अच्छे तरीके से कट ऑफ बनाए जा रहे हैं। जेनुअल कट ऑफ है, बहुत ही कम कट ऑफ जाएगी। आप लोग थोड़ा सा इंतजार करिए, आपका सिलेक्शन 100% होगा। Job India के साथ बने रहिए और Job India को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, वीडियो को लाइक करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।